Disclaimer, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लेना।
अब हमारी मजबूरी ये है। दूसरा ये कि मोदी जी को मैडम थोड़ा सा समझाओ आप, देश के प्रधानमंत्री, हमने वोट दिया है।
अबे मैं
So welcome to all my subscriber to your boy Zaid Rashidi channel. So guys finally Bangladesh में जो हिंदूज के ऊपर जो भी हो रहा है, अभी तक पक्की रिपोर्ट नहीं आई है कि उनको उनकी मंदिरें तोड़ी जा रही है या नहीं तोड़ी जा रही, लेकिन जहां तक मैंने देखा हूं कि अब तक मुस्लिम मुस्लिम लोग प्रोटेक्ट कर रहे हैं टेम्पल्स को, स्टूडेंट्स वगैरह सब। लेकिन आज कुछ अलग हुआ है, भक्त अब मोदी जी को सवाल पूछ रहे कि कब वो जाएंगे, यूक्रेन की वॉर की तरह ये वॉर भी रुकवाएंगे, जबकि वो आप सबको पता है जो भक्त नहीं है उन लोग सबको पता है कि वो यूक्रेन वाला जो था वो एक नॉर्मल एडवर्टाइजमेंट था, उसका सब चीज़ों से पता चल गया कि वो कितनी सच्चाई थी कितनी झूठ था उसमें। तो गाइस पहले इस वीडियो को देखते हैं कि अब भक्त क्या चाहते हैं मोदी जी से, और हम लोग फिर उसके बाद कुछ ओपिनियन रखेंगे या नहीं रखेंगे वो बात की बात है। चलो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आए हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। और गाइस अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग मेंबरशिप भी ले सकते हैं मेरे चैनल की, क्योंकि मेरे चैनल पे andhbhakt, गोदी मीडिया, देसी हिप हॉप और भी कई तरीके के रिएक्शन वीडियो आपको मिल जाएंगे जिससे आप हंसोगे और आप लोगों को अच्छा लगेगा और आप लोग अपनी भड़ास ओपिनियन कमेंट सेक्शन में निकाल सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो।
Disclaimer, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लेना।
अब हमारी मजबूरी ये है। दूसरा ये कि मोदी जी को मैडम थोड़ा सा समझाओ आप, देश के प्रधानमंत्री, हमने वोट दिया है,
अबे मैडम क्यों समझाएं, तू समझाना। मोदी जी तो तेरे पापा हैं, वो तेरी बात को जल्दी भी समझ जाएंगे।
आगे आगे चलना है। तुम इंतजार कर रहे हो मोदी बचाएगा, मोदी बांग्लादेश कैसे जाएगा बचाने? हम मोदी जी को गुहार लगा सकते हैं कि मोदी जी जब आपका पूरे वर्ल्ड में मैजिक चलता है तो बांग्लादेश में क्यों नहीं चल रहा?
अबे वर्ल्ड में मोदी जी का मैजिक चलता कब था? वो तो तुम्हारा चूतिया बनाया जाता था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि तुम चूतिया बन जाते थे।
बहन। और रहा सवाल यहाँ के अच्छे मुस्लिम का, अच्छे भी हैं, वो सड़कों पर आने चाहिए। जैसे कुछ मुस्लिम परसों और कल सड़कों पर आए हैं, उत्तर प्रदेश में भी आए हैं, गुजरात में भी आए हैं और कह रहे हैं बांग्लादेश के हिंदुओं को बचाओ।
और उन्हीं मुसलमानों के भाई जब पैलेस्तीन में मारे जा रहे थे तो उन्हीं का विरोध कर रहा था और ऊपर से इजराइल को सपोर्ट भी कर रहा था। अब तू सोच कितना बड़ा तू गू है। और जिन्हें तू दोगला हिंदू कहता है ना, वही हिंदू भाई इंडिया के मुसलमान के साथ रहते हैं और उसी वजह से वो पैलेस्तीन को भी सपोर्ट कर रहे थे।
कुछ लोग यहाँ पर सेकुलर कह रहे हैं कि हमें बांग्लादेश के हिंदुओं से क्या लेना देना, और ये वही लोग हैं जब गाजा में हमला हो रहा था ना, तो छाती पीट पीट के कह रहे थे कि वो हमारे भाई हैं।
और तू पिछवाड़ा पीट पीट कर इजराइल को सपोर्ट कर रहा था, लेकिन मेरे ये समझ में नहीं आता है तू इजराइल को क्यों सपोर्ट करता है। वो तो तेरी गौ माता को भी खाते हैं, लेकिन ये तो andhbhakt है ना, क्योंकि वो तो गौ माता खाते हैं और ये गौ माता का गोबर खाते हैं।
तो हम भी गर्व से कहते हैं कि बांग्लादेश के जितने भी हिंदू हैं वो सारे हमारे भाई हैं। बांग्लादेश के जितने भी हिंदू हैं वो सारे हमारे तेज बोलो भाई साहब, ये लोगों के कान में पतंजलि का तेल है।
भाई हैं। भाई।
इसकी माँ का।
अगर बांग्लादेश के हिंदुओं को बचाना है तो आप लोग रिपीट करना, मोदी जी आपको आगे तेज बोलो भाई साहब।
आना पड़ेगा।
इसके पिछवाड़े में माइक लगाकर इतनी तेज बोलो, इतनी तेज बोलो कि इसकी टट्टी मुंह में आ जाए।
बांग्लादेश
बांग्लादेश के हिंदुओं पर जो अत्याचार हो रहा है उसका मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता, बल्कि मैं ये चाहता हूं इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को कड़ा एक्शन लेना चाहिए ताकि जो लोग वहां परेशान हैं उनको राहत मिल सके।
अरे भाई, हम लोग सेकुलर नहीं बनना हमें। आप अपना ज्ञानचंद, रायचंद, जयचंद अपनी जेब में रखिए।
आंख बंद, नाक बंद, कान बंद और इसके पिछवाड़े का छेद भी बंद।
अच्छा।
सरकार इस पे तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए। सरकार अभी तक हमें समझ में नहीं आ रहा है कि सरकार क्यों आंख बंद करके कुंभकर्णी नींद में क्यों सोई है। क्या वो उसको कोई कयामत में आके हिंदुओं को बचाएगा? कोई कोई ऊपर से मसीहा आएगा बचाने क्या?
अबे मान क्यों नहीं लेते कि बीजेपी सरकार किसी काम की नहीं है? लेकिन आपने कहीं ना कहीं एक क्लिप तो देखा होगा कि पाँच हज़ार को पेट्रोल हो जाए लेकिन वोट मोदी को देंगे। तो इनका वही हाल है, चाहे इनको कोई कुछ भी कर ले, मार भी ले, लेकिन क्या कहेंगे, वोट मोदी को ही जाएगा।
से बोला था सर, इसमें ना हमारी देखो, इसमें ना बहुत सारी चीजें आ रही है। इन्होंने अग्निवीर पे भी सवाल उठाया था, समझ रहे हैं? अग्निवीर जो योजना
ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा।
इसके मुंह में पैदाइशी सुपारी है।
आ रही थी उस पर भी सवाल उठाया था। अग्निवीर योजना भी इनको बाद में समझ आएगी अग्निवीर भी क्या था। और जो इन्होंने एन आर सी पे जवाब उठाया ना, एन आर सी पे जवाब उठाया ना, जो
जवाब उठाया ना, अबे सवाल कहते हैं उसको। अबे क्या भांग का रसगुल्ला खाकर आ गया है?
एकदम आपकी बात सही है। एन आर सी भारत सरकार कब लागू करेगी? क्यों इनसे डर रही है विपक्ष के नेताओं से? क्यों इन दोगलों से डर रही है हमारी सरकार?
अरे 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 बच्चा टेंशन मत ले, हो जाएगी एन आर सी लागू।
क्यों?
और यार तुम्हारी सरकार विपक्ष से इसलिए डर रही है क्योंकि चार सौ पार से आए हुए हैं ना।
सो गाइस, जैसा कि आप लोगों ने पूरा वीडियो देखा, सबसे पहले तो इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप भक्त की मतलब बोलते हैं ना भक्त की नॉनसेंस बात सुनना चाहते हो, थोड़ा हंसना चाहते हो, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब बात करते हैं ओपिनियन की। तो गाइस देखो, बांग्लादेश के हिंदूज पे जो भी हो रहा है मैं भी उसके खिलाफ हूँ, मैं उसका साथ नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि कहीं पर भी कुछ भी हो खराबी खराब होता है इंसानियत, ठीक है। लेकिन ये जो भक्त है ना, भक्त जो आज सवाल उठा रहे हैं, लेकिन इन्हीं का कहना था कुछ दिन पहले कि चाहे जो हो आएगा तो मोदी ही, और वो दिल्ली का दीपक उसको तो अभी भी इसको कहाँ है ये कि वर्ल्ड मैजिक, अरे भाई सब झूठ था, सब चीज सामने आ गई तो भी इनका यही कहना है। तो गाइस अगर आप लोगों के पास भी कुछ भड़ास है इन भक्तों के ऊपर और कुछ ओपिनियन है अच्छी, तो आप लोगों के पास कमेंट सेक्शन है, आप लोग उसमें निकाल सकते हैं। मैं मिलता हूं अपने चैनल की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज।